बहुत ही अराम से तथ्य बताते हुए वो पुले सद्गुरू लगभग सत्तर प्रतिशत से ज्यादा पॉनोग्राफी है तो पिछले दस सालों में हम एक अभ्यास चला रहे हैं अगर आप कुछ अशलील भी देख रहे हों तब भी सद्गुरू सामने आ जाएंगे Inner Engineering हमारे पास संबात के जो भी माध्यम हैं उनका इस्तिमाल इंसानों को रूपांतरित करने के लिए जरूर किया जाना चाहिए देखिए सिनिमा का मतलब है आप बड़े परदे के बारे में सोच रहे हैं ऐसा नहीं है कि वो एक संभावना नहीं है पर प्रश्न ये है कि उसे जाकर देखेगा कौन उसे व्यवसाइक रूप से सफल भी होना चाहिए व्यवसाइक सफलता मतलब लोगों ने उसे देखा ठीक है एक बार ऐसा हुआ ये 9-10 साल पुरानी बात है मैं अमेरिका में था और एक व्यक्ति से बात कर रहा था जो एक विशेशग्य हैं इंटरनेट वगेरा के मैं खुद कभी इंटरनेट पर जाकर कुछ सर्च नहीं करता मेरे पास उन चीजों के लिए समय नहीं होता तो मैंने उनसे पूछा लोग क्या देखते हैं हर कोई अपनी स्क्रीन के और देख रहा है वो क्या देखते हैं बहुत आराम से बहुत ही आराम से तथ्य बताते हुए वो बोले सद्गरू लगभग सत्तर प्रतिशद से ज्यादा अशलील चीजें मैंने कहा क्या वो बोले हाँ मैंने कहा मैं इस बगवास में विश्वास नहीं करना चाहता सत्तर प्रतिशद दशलील है ये असंभव है फिर मैंने कुछ और लोगों से पूछा वो सभी बोले हाँ लगभग उतना ही है शायद पैंसेट या सत्तर होगा और वो इसका इस्तिमाल और किन चीजों के लिए कर रहे है कई आन्य चीजे हैं ड्रग्स बेशने के लिए हत्यार बेशने के लिए पर जिस चीज ने मेरे अंदर सबसे ज्यादा घ्रिणा पैदा की वो ये थी कि इंटरनेट पर हर साल पंदरा साल से कम उम्र के सोला लाख बच्चे बेचे जाते जब हम अपनी बच्चों को बेचने लगें तो मनुश्यों के रूप में हम सबसे निचले स्तर पर गिर चुके हैं इससे ज्यादा नीचे नहीं गिरा जा सकता हम? जब हम अपने बच्चों को हर तरह की गुलामी में इस्तिमाल के लिए बेचने लगें तो इसका मतलब है हम नीच्टा की हद तक पहुँच गए हैं इससे नीचे नहीं गिर सकते हैं न? तब मैंने तै किया कि मैं इंटरनेट पर जाऊंगा तो पिछले दस सालों में हमने ये अभियान चलाया है आप में से कई लोग जो उंचाई पर बैठे हैं आपने ये जहला होगा कि अगर आप कुछ अशलील भी देख रहे हों तब भी सद्गुरू सामने आ जाएंगे Inner Engineering मैं ये थोड़े आनन से कह रहा हूँ क्योंकि जब इतनी जबरदस्ट तकनीक हमारे लिए उपलब्ध है तो क्या हमें ये करना चाहिए देखिए इस धर्ती पर कई महान प्राणी आएं लेकिन जब वो आए और उन्होंने कुछ कहा तो मुश्किल से दस लोगों ने सुना उन दस लोगों ने उसे हर तरह के रूप दे दिये आज पहली बार आप यहां बैठ सकते हैं और पूरी दुनिया से बात कर सकते हैं जब हमारे हाथ में ऐसा साधन है अगर हम मानवता को अभी रूपांत्रित नहीं करते आध्यात्मा पर एक फिल्म बनाएंगे तो हमारे पास जो भी माध्यम है जरूरी नहीं कि वो आध्यात्मिक प्रक्रिया हो हमारे पास संबात के जो भी माध्यम है उनका इस्तिमाल इनसानों को रूपांत्रित करने के लिए जरूर किया जाना चाहिए क्योंकि इस धर्ती पर बस यही एक समस्या है इनसान और कोई समस्या नहीं है हलो? हाँ या न? यही एक मात्र समस्या है तो जब आज संबात का इतना शक्तिशाली माध्यम मौझूद है ऐसी तकनीक उपलब्ध है जिससे हर इनसान तक पहुंचा जा सकता है चाहे वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो जब यह संभावना मौझूद है तो मानवता को रूपांतरित करने का यही समय है